Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। आज का हमारा वीडियो जो है वो है class 9th Hindi course B की हमारी बुक है स्पर्श भाग एक। स्पर्श की हमारी बुक जो है वो दो खंडों में विभक्त है, गद्य खंड और काव्य खंड। तो आज का जो हम चैप्टर पढ़ने वाले हैं यानी कि चैप्टर नंबर 4 Vaigyanik Chetna Ke Vahak Chandrasekhara Venkata Raman, ये पार्ट हमारा गद्य खंड से लिया गया है। तो आज हम इसका करा रहे हैं कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। इसका detail explanation NCERT solution already हम करा चुके हैं। अगर आप पहली बार ये चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं तो डिटेल एक्सप्लेनेशन से इसे शुरू कीजिएगा। अब ये आज का वीडियो, आज का वीडियो क्विक रिवीजन है, अर्थात इस चैप्टर को हम फटाफट रिवाइज करेंगे। किस लिए? जब हमारे टेस्ट या एग्जाम होते हैं उस दौरान हमें रिवीजन की रिक्वायरमेंट रहती है कि हम फटाफट कुछ ऐसा हो कि हम फटफट रिवाइज कर लें। हमने पढ़ा तो हुआ हुआ है पहले से ही, तो अब हमें क्या करना है, सिर्फ रिवीजन करना है। तो ये वीडियो उस दौरान आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, मतलब आप फटफट इसको रिवाइज कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं ये चैप्टर हम। तो आप सभी चंद्रशेखर वेंकट रामन के नाम से अच्छी तरह वाकिफ हैं, वैज्ञानिक रहे हैं, महान वैज्ञानिक रहे हैं। तो उनके जीवन, उनका जन्म कहाँ हुआ, कैसा जीवन रहा, सभी कुछ इस पाठ के अंदर हम जानेंगे। तो क्या है रामन का जन्म और उनकी प्रतिभा। तो पहला हेडिंग हमारा यही है, चंद्रशेखर वेंकट रामन का जन्म 7 नवंबर 1888 को तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली नगर में हुआ था। अब आपको यहाँ पर जो याद रखना है वो है डेट, सन और जगह जहां उनका जन्म हुआ था। वेंकट रामन कुल 11 वर्ष की उम्र में मैट्रिक विशेष योग्यता के साथ इंटरमीडिएट, भौतिकी और अंग्रेजी में स्वर्ण पदक के साथ बीए तथा प्रथम श्रेणी में एमए करके मात्र 18 वर्ष की उम्र में कलकत्ता में भारत सरकार के फाइनेंस डिपार्टमेंट में सहायक जनरल अकाउंटेंट नियुक्त हो गए थे। अब देखिए कितनी कम उम्र में इन्होंने क्या बताया, मात्र 18 वर्ष की उम्र तक उन्होंने एमए कर लिया था। इतनी क्षमता थी उनके अंदर, उनकी बौद्धिक क्षमता अपरंपार थी। इतना अच्छा उन्होंने परफॉर्म किया और उसके बाद उन्होंने फाइनेंस, भारत सरकार के फाइनेंस डिपार्टमेंट में जो है सहायक यानी कि डिप्टी जनरल अकाउंटेंट के रूप में वो नियुक्त भी हो गए थे। इनकी प्रतिभा से इनके अध्यापक तब अभिभूत थे, मतलब इनके टीचर्स भी देखकर बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य करते थे कि इस बच्चे के अंदर इतनी ज़्यादा कैपेबिलिटी होता है ना, किसी की लर्निंग पावर, कैपेसिटी पावर, ये इनकी बहुत अच्छी थी। ग्रैबिंग पावर, किसी भी चीज़ में, किसी भी सब्जेक्ट्स में उन चीज़ों को समझना, उसको ग्रैब करना, वो बहुत ही अच्छा था उनका।
रामन की जिज्ञासु प्रवृत्ति यानी कि क्यूरियोसिटी जिसे हम बोलते हैं, जिज्ञासु प्रवृत्ति यानी कि क्यूरियोसिटी, हमें होते हैं ना किसी चीज को जानने की बहुत ज्यादा वो चीज, अरे ये क्या चीज है, ये कैसे होता है, कैसे हो सकता है। अब मान लीजिए आप जब छोटे थे तो आपको पता नहीं था कि ये बर्फ़ कैसे जमती है, बर्फ़ का फॉर्मेशन कैसे रहता है, कैसे वो जमती है। तो जब आपने धीरे धीरे उसके बारे में जानना शुरू किया तो आपको वाकई आश्चर्य हुआ। आज भी आपके अंदर बहुत सारी चीज़ों को जानने की क्यूरियोसिटी रहती है कि ये कैसे होता है। तो वही चीज़ जो है रामन के अंदर कैसी थी। चंद्रशेखर वेंकट रामन प्रकृति प्रेमी होने के साथ साथ वैज्ञानिक जिज्ञासा रखने वाले व्यक्ति थे। मतलब वो नेचर से तो प्रेम करते ही थे, मगर उनके अंदर कहीं ना कहीं एक खोजबीन करने वाली वैज्ञानिक जिज्ञासा, मतलब किसी भी चीज़ के अंदर वो क्या है, क्यों है, कैसे है, ये कैसे बना है, तो एक वो चीज़ को जानने की जो जिज्ञासा होती है वो उनके अंदर बहुत प्रबल थी, यानी कि बहुत ज़्यादा तेज थी। जैसे न्यूटन ने पेड़ से गिरते सेब संबंधी रहस्य को सुलझाया था, वैसे ही चंद्रशेखर वेंकट रामन ने समुद्र के नीले जल का रहस्य सुलझाया था। मतलब हमें ग्रेविटेशन कैसे पता चली थी? न्यूटन ने हमें ने जब देखा कि पेड़ से जो फल गिरा तो वो क्यों हुआ, उन्होंने तब ग्रेविटेशन फोर्स की जो है वो खोज करी। उसी तरीके से वेंकट रामन ने ये सब बताया कि समुद्र का जल नीला क्यों है, क्या कारण है उसका। वर्ष 1921 में वे समुद्री यात्रा पर थे। उन्हें समुद्र को निहारना अच्छा लगता था। अपनी यात्रा के दौरान समुद्र को देखकर उनके मन में एक सवाल उठा कि समुद्र का रंग नीला क्यों होता है। इस प्रश्न को हल करते ही वे विश्व के में प्रसिद्ध हो गए। उनकी इस खोज को रामन प्रभाव के नाम से जाना गया। इसी खोज के लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार भी मिला। तो मतलब वो एक समुद्र यात्रा कर रहे थे। समुद्र यात्रा के दौरान उन्हें जो है, भाई सभी को सी साइड पानी अच्छा लगता है, तो वो भी शिप पे खड़े होके जो है वो बाहर पानी को, समुद्र को निहार रहे थे। अब वो निहारते निहारते जो है उनको लगा कि भाई ये समुद्र का पानी नीला क्यों है, कोई और कलर क्यों नहीं है इसके अंदर। तो जब उन्होंने इसकी खोज कर ली तो वो विश्व प्रसिद्ध हो गए और इसी के लिए उनको नोबेल पुरस्कार भी मिला था। रामन के व्यक्तित्व पर उनके पिता का प्रभाव होता है ना, हमारी जो पर्सनालिटी होती है उस पर किसी ना किसी का, भाई माँ है, पिताजी हैं, भाई बहन है या दादा दादी हैं, नाना नानी है, किसी का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। तो वहाँ पर वेंकट रमन के जो व्यक्तित्व था उस पर उनके पिताजी का प्रभाव बहुत ज़्यादा था। क्या है, रामन के पिता गणित तथा भौतिकी के शिक्षक थे। इनके पिता इन्हें बचपन से गणित व भौतिकी पढ़ाते थे, यानी कि गणित यानी मैथ्स, भौतिकी मतलब फिजिक्स पढ़ाते थे। उन्होंने ही इनके हृदय में विज्ञान के प्रति रुचि जगाई। मतलब एक होता है ना, हमें किसी चीज़ के प्रति हमारा रुख मोड़ना, तो वो उनके काम किसने किया था, पिताजी ने किया था। रामन ने कॉलेज की परीक्षाओं में बहुत अच्छे अंक हासिल किए। उनका मस्तिष्क बचपन से ही वैज्ञानिक रहस्यों को सुलझाने के लिए बेचैन रहता था।
इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है कि जिन दो विषयों के ज्ञान ने उन्हें जगत प्रसिद्ध बनाया, उनकी दृढ़ सुदृढ़ नींव उनके पिता ने ही तैयार की थी। मतलब जो दो उनके मजबूत कमांड वाले जो सब्जेक्ट रहे वो मैथ्स एंड फिजिक्स था, और इसके प्रति उनके अंदर जो भावना पैदा करने का काम था ये किसने किया था, ये उनके पिताजी ने किया था, और इसी वजह से वो जो है विश्व प्रसिद्ध भी हुए थे। वे अपना सारा जीवन शोध कार्य में लगाना चाहते थे। मतलब उन्होंने बचपन से ही डिसाइड कर लिया था कि मैं चीज़ों के बारे में खोजबीन करूंगा, ये उन्होंने पहले ही डिसाइड कर लिया था। परंतु उन दिनों स्वतंत्र शोध को करियर के रूप में अपना, अपनाने का कोई व्यवस्था नहीं थी। मतलब हम ये चाहें कि जैसे आजकल है, आजकल के बहुत सारे ऑप्शंस हैं, लेकिन पहले इतना नहीं हुआ कर सकता था कि हम एज अ प्रोफेशन इसको करियर के रूप में अपना लें कि हम इन चीज़ों पे खोजबीन करेंगे, हमको इस चीज़ का पैसा मिलेगा, ऐसा कोई ऑप्शन पहले अवेलेबल नहीं था। अतः वे भी अन्य सुयोग्य तथा प्रतिभावान छात्रों की भांति भारत सरकार के वित्त विभाग में अफसर बन गए। उनकी तैनाती कोलकाता में हुई। तो मतलब अब क्या करते भाई, करियर ऑप्शन तो लेना ही था, जीवन यापन करना है, तो उसके लिए वो भारत सरकार में वित्त मंत्री में एक कर्मचारी बन गए और कोलकाता में जाकर पोस्टेड हो गए। रामन द्वारा कलकत्ता विश्वविद्यालय की नौकरी। अब उन्होंने क्या किया, कलकत्ता विश्वविद्यालय में नौकरी कर ली। सर आशुतोष मुखर्जी एक प्रसिद्ध शिक्षा शास्त्री थे। जब वो वहां पर कोलकाता में थे तब वहां की बात हो रही है। उन्होंने रामन की प्रतिभा के बारे में पता चला, उन्होंने जाना कि भाई रामन बहुत ही जो है बहुत ही ब्राइट स्टूडेंट रहे हैं, खासतौर से फिजिक्स एंड मैथ्स के, तो उन्हें पता चला। उन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय के प्रोफेसर पद प्रोफेसर पद के लिए रामन को आमंत्रित किया। उन्होंने कहा कि भाई इतना प्रतिभाशाली व्यक्ति है तो क्या वित्त मंत्रालय में कर रहा है, भाई यहाँ आए, अपनी प्रतिभा को भी बढ़ाएं और अपनी प्रतिभा से लोगों को भी फायदा करें। इसलिए उन्होंने एज अ प्रोफेसर उन्हें वहां पर बुला लिया। कहाँ पर? यूनिवर्सिटी, कलकत्ता यूनिवर्सिटी में। ये पद उच्च नौकरी की तुलना में बहुत निम्न और कम वेतन वाला था। मतलब यहाँ पे इतना पैसा भी नहीं था और जो उनको पद प्राप्त था उससे कम भी था। इसके बावजूद रामन ने सुख सुविधाओं का मोह त्याग कर ये नौकरी स्वीकार कर ली। अब क्यों स्वीकार करी उन्होंने ये नौकरी? भाई उनके अंदर भी तो यही काम करने की लालसा थी। अब वो वित्त मंत्रालय में क्या कर रहे थे, वहां उनके अंदर की जिज्ञासा तो शांत नहीं हो रही थी, जो वो करना चाहते थे, खोजबीन वगैरह, वो तो वहां नहीं कर पा रहे थे। तो उन्हें लगा कि अगर मैं एज अ प्रोफेसर विश्वविद्यालय में आ जाता हूँ तो मैं अपना ज्ञान दूसरों में बांट भी सकता हूँ और जो मैं शोध कार्य करना चाहता हूँ मैं विश्वविद्यालय में वो भी कर लूंगा। इसलिए उन्होंने वो पद यानी कि वो प्रोफेसर का पद स्वीकार कर लिया।
अपनी उच्च नौकरी को छेड़कर ऐसी नौकरी को अपनाना हिम्मत का काम था। उन्होंने हिम्मत दिखाई और प्रोफेसर पद पर नियुक्त हो गए। कलकत्ता में सारी नौकरी, सरकारी नौकरी करते हुए भी वे वैज्ञानिक प्रयोगों से जुड़े रहे और वे कार्यालय में फुर्सत पाते ही Indian Association for the Cultivation of Science नामक प्रयोगशाला में जाते एवं नए नए प्रयोग करते। तो मैंने क्या बोला था, वहां बच्चों को पढ़ाते थे और जैसे ही उन्हें समय मिलता था वो अपने शोध कार्य में लग जाया करते थे। रामन द्वारा किए गए शोध कार्य, अब उन्होंने कैसे कैसे शोध किए, यानी क्या क्या खोजें करी। Indian Association for the Cultivation of Science नामक संस्था की यह प्रयोगशाला कलकत्ता के डॉक्टर महेंद्र लाल सरकार के प्रयासों से बनाई गई थी। ये संस्था किसने बनाई थी, याद रखिए, संस्था का नाम आपको याद रखना है, Indian Association for the Cultivation of Science, ये नाम याद रखना है। किसने बनाई थी? डॉक्टर महेंद्र लाल सरकार ने। इस उसका उद्देश्य vaigyanik chetna का विकास था, मतलब लोगों के अंदर जो वैज्ञानिक प्रवृत्ति छिपी रहती है उसको निकाल के बाहर लेकर आना इसका मुख्य उद्देश्य था। यहाँ साधनों का अभाव था, फिर भी वेंकट रामन प्रयोग करने में लगे रहते हैं। मतलब इतनी फैसिलिटीज नहीं होते भाई, शोध करने के लिए बहुत सारा सामान चाहिए होता है, तो वहां वो उतना सामान नहीं था, लेकिन रामन तब भी पूरी कोशिश के साथ उसमें जुटे रहते थे। इन्हीं दिनों उन्होंने वाद्य यंत्रों की ध्वनियों के रहस्यों को खोलने का भी प्रयास किया। वाद्य यंत्र मतलब इंस्ट्रूमेंटल्स जो होते हैं, इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, जैसे गिटार है, सितार है, तबला है, इनकी जो तरंगे होती हैं जिनसे आवाज निकलती है, इसको भी उन्होंने खोजने और सुलझाने का प्रयास किया। उन्होंने इस भ्रांति को तोड़ा कि विदेशी वाद्य यंत्र वायलिन, चेलो और पियानो की तुलना में भारतीय वाद्य यंत्र वीणा, तानपुरा और मृदंगम घटिया है। तो उन्होंने बताया, लोग सोचते थे ना कि भाई जो है हमारा हारमोनियम बेकार है, वो आपका क्या कहते हैं वायलिन बड़ा अच्छा है। तो इस भ्रांति को भी उन्होंने तोड़ा कि नहीं, इनकी आवाज़ें, भारतीय वाद्य यंत्रों की जो तरंगे हैं, जो आवाज़ें हैं, माइंड को जो पीस देती हैं, वो विदेशी वाद्य यंत्रों से कहीं अच्छी हैं। उन्होंने वाद्य यंत्रों के कंपन की गणना की तथा शोध पत्र की भी प्रकाशित किए। कहते हैं ना, अब ये शोध पत्र क्या होते हैं, जब हम कोई खोज करते हैं तो उसका हमें जो है एक रिपोर्ट रेडी करनी होती है, तो उसको शोध पत्र के रूप में बोला कि आपने क्या खोज करी, इसमें क्या पाया, तो वो एज अ शोध पत्र जो है इशू किया जाता है, तो वो कहलाता है शोध पत्र। उन्होंने इन तरंगों पर शोध किया और उसकी रिपोर्ट रेडी करी। ये पूरी तरह शोध कार्य में लग गए। समुद्र के नीले रंग की वजह की वजह की खोज का एक फल रामन प्रभाव के रूप में विख्यात है। तो जो उन्होंने ए, समुद्र के नीले जल का खोज जो करी थी वो रामन प्रभाव के नाम से जो है प्रसिद्ध हुई है।
रामन ने ठोस द्रवों और तरल पदार्थों पर प्रकाश की किरणों के प्रभाव का अध्ययन किया। ठोस द्रवों यानी कि जो सॉलिड कण होते हैं उन पर जब हम प्रकाश डालते हैं तो क्या प्रभाव पड़ता है, और जब हम लिक्विड पे कोई रोशनी डालते हैं तो क्या प्रभाव पड़ता है, इस पे भी उन्होंने खोज करी। उन्होंने पाया कि जब एक वर्णीय प्रकाश की किरणें ठोस द्रवों तथा तरल पदार्थों से होकर गुजरती हैं तो उनके रंग में कुछ परिवर्तन आ जाता है। मतलब जब रोशनी गुजरती है तो आपको पता है जो लाइट है वो सात रंगों से मिलके बनती है, तो जब हम इसको ठोस से गुजारें तब और जब हम तरल से गुजारें तो, तो उनकी लाइट्स में फर्क आ जाता है, रंगों में फर्क आ जाता है। एक वर्णीय प्रकाश तरल या ठोस द्रवों से गुजरते हुए जिस परिणाम से ऊर्जा खोता है, खोता या पाता है, उसी हिसाब से उसका वर्ण परिवर्तित होता है। मतलब जो एनर्जी वो ठोस से गुजर के या लौट के आके पा रहा है उसी से उसके जो है रंगों में चेंजेस होते हैं। रामन की खोज की वजह से ही अणुओं और परमाणुओं की आंतरिक संरचना का अध्ययन सरल हो पाया। अब रामन की इस खोज के कारण ही जो अणु होते हैं, परमाणु होते हैं, उनके शोध कार्यों में जो वैज्ञानिक लगे थे उन्हें बहुत ज्यादा हेल्प मिली। आणविक एवं परमाणविक संरचना के अध्ययन के लिए इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी की जगह रामन स्पेक्ट्रोस्कोपी का सहारा लिया जाने लगा। तो अब इन्होंने जो इसको जो इंफ्रारेड के लिए था वो रामन ने अपनी तरफ से जो इंस्ट्रूमेंट दिया उसका उन्होंने इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। इससे पदार्थों का संरक्षण प्रयोगशाला में करना तथा अनेक उपयोगी पदार्थों का कृत्रिम रूप में निर्माण करना संभव है। मतलब बहुत ही छोटी सी छोटी चीज को भी जो है वो रामन की हेल्प से किया जाने लगा। अब देखिए अणु और परमाणु बहुत ही छोटे होते हैं, तो इनके द्वारा की गई खोजों से क्या हुआ कि इन चीज इन शोधों को करना और थोड़ा सा आसान हो गया। रामन द्वारा प्राप्त किए गए पुरस्कार और सम्मान। अब उन्होंने इतनी सारी खोजें करी, सब कुछ करा, तो अब इसमें उनको बहुत सारे पुरस्कार और सम्मान भी प्राप्त हुए। वो क्या थे? रामन प्रभाव की खोज ने उन्हें विश्व प्रसिद्ध वैज्ञानिक की श्रेणी में ला खड़ा किया। इसके बाद तो उन्हें मिलने वाले पुरस्कारों की झड़ी ही लग गई। भाई इतनी सारी खोजें करी तो जाहिर सी बात है उन्हें पुरस्कार भी मिलेंगे। रामन को रॉयल सोसाइटी की सदस्यता से सम्मानित किया गया एवं इन्हें सर की उपाधि भी मिली। उन्हें विश्व के सर्वाधिक प्रतिष्ठित नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। रोम, रूस आदि शहरों ने भी उन्हें पुरस्कृत किया। वर्ष उन्नीस सौ चौवन में उन्हें भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया। तो देखिए नोबेल पुरस्कार, भारत रत्न, बहुत ही सम्मानित रत्नों से उन्हें सम्मान प्राप्त हुआ है।
भारतीय संस्कृति के प्रति रामन का की अटूट आस्था, जाहिर सी बात है वो एक भारतीय हैं तो यहाँ की संस्कृति के प्रति उन्हें आस्था होगी ही। रामन ने राष्ट्रीय स्वाभिमान कूट कूट कर भरा था। विदेशी वैज्ञानिकों के बीच बैठकर भी वे भारतीय संस्कारों को कभी नहीं भूले। उन्हें भारतीय संस्कृति से गहरा लगाव था। उन्होंने दक्षिण भारतीय पहनावे को नहीं छोड़ा। मतलब होते हुए आप अगर उनका पहनावा देखोगे तो एक धोती, कोट, पगड़ी, वो हमेशा इस पहनावे को पहन के रहते, चाहे इंटरनेशनल वे में जाएं तब भी वो एक साउथ इंडियन जो उनका ड्रेस था वो हमेशा वेयर करके रखते थे। उन्होंने कभी मदिरा पान नहीं किया। नोबेल पुरस्कार लेने के अवसर पर भी उन्होंने शराब पीने से मना कर दिया। कहते हैं ना सेलिब्रेट करिए, अरे आप ये ले लीजिए, तो उन्होंने मना कर दिया, मैं ये सब चीज़ें नहीं करता हूँ। वे जीवन भर शुद्ध शाकाहारी बनी रहे, मतलब एक प्योर वेजिटेरियन थे। ये नहीं था कि इतनी सफलता प्राप्त कर ली है तो उनके अंदर कुछ व्यवसाय आ जाए, ऐसा कुछ नहीं हुआ, कोई बुरी आदतें नहीं आई उनके अंदर। और वो एक भारतीय जो थे, जिस रूप में उन्होंने खोजें शुरू करी थी, एक अननोन पर्सन से एक नोन पर्सन तक के में उनकी वही जो आदतें थी वो हमेशा बनी रही। विज्ञान एवं राष्ट्र के प्रति रामन का समर्पित जीवन। अब उनका पूरा जीवन जो है वो विज्ञान के लिए समर्पित रहा। क्या था पूरा? रामन में वैज्ञानिक दृष्टि के साथ साथ राष्ट्रीय चेतना भी प्रखर थी। उन्होंने स्वतंत्र भारत में अत्यंत उन्नत प्रयोगशाला स्थापित की, मतलब बहुत अच्छी, जो हम बोलेंगे बहुत ही अच्छी क्वालिटी की जो लेबोरेटरीज होती हैं वो उन्होंने स्थापित करी। रामन रिसर्च इंस्टीट्यूट के नाम से जानी जाती है। लेबोरेटरीज किस नाम से जानी जाती है? रामन रिसर्च इंस्टीट्यूट के नाम से जानी जाती है। उन्होंने इंडियन जर्नल ऑफ फिजिक्स नामक शोध पत्रिका आरंभ करी तथा सैकड़ों छात्रों का मार्गदर्शन किया। उन्होंने एक करंट साइंस पत्रिका का भी संपादन किया। 21 नवंबर 1970 को 82 वर्ष की उम्र में इनका देहांत हो गया। सर चंद्रशेखर वेंकट रामन वैज्ञानिक चेतना की साक्षात प्रतिमूर्ति थे। उन्होंने अपने आसपास बिखरी अनेक सामान्य प्राकृतिक चीजों को वैज्ञानिक दृष्टि से परखने की प्रेरणा दी। तो इतना महान वैज्ञानिक 21 नवंबर 1970 को 82 वर्ष की उम्र में मृत्यु को प्राप्त हो गया, मगर साथ ही साथ हमारे लिए बहुत सारी प्रेरणाएं छोड़कर गया। तो ये हमारा पूरा चैप्टर था, हमने कंप्लीट कर लिया। अब इसी चैप्टर से रिलेटेड कुछ प्रश्न हैं हमारे, देखिएगा प्रश्न ध्यान से। रामन की राष्ट्रीय चेतना किस रूप में प्रकट हुई तथा रामन प्रभाव की खोज ने रामन को किस पंक्ति में लाकर खड़ा कर दिया? रामन प्रभाव क्या था? समुद्र का जल नीला क्यों होता है, ये रामन प्रभाव था। तो क्या है, रामन की राष्ट्रीय चेतना उनके वैज्ञानिक कार्यों के रूप में प्रकट हुई। रामन प्रभाव की खोज ने रामन को शीर्षस्थ वैज्ञानिकों की पंक्ति में लाकर खड़ा कर दिया, जिस कारण उन्हें अनेक उपहारों और सम्मानों से सम्मानित किया गया। बहुत सारे उन्हें उपहार और सम्मान मिले थे जब उन्होंने रामन प्रभाव को जाना।
प्रश्न संख्या दो है, रामन ने वाद्य यंत्रों से संबंध में क्या खोज करी? यानी कि इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स जो होते हैं, उनके बारे में क्या खोजें करी थी। रामन ने वाद्य यंत्रों की ध्वनियों के संबंध में यह खोज की कि वाद्य यंत्रों की गुणवत्ता से निकलने वाली ध्वनियों की गुणवत्ता के आधार पर आंकी जाती है। जिस वाद्य यंत्र की ध्वनियों में अधिक कंपन होता है वह अधिक उन्नत माना जाता है। इस दृष्टि से भारतीय वाद्य यंत्र वीणा, मृदंगम, तानपुरा आदि विदेशी वाद्य यंत्रों, वायलिन, चेलो और पियानो आदि से कम महत्वपूर्ण नहीं है। तो वाद्य यंत्र क्या होते हैं, जिसमें ज्यादा कंपन हो वो ज्यादा अच्छा है। तो कहने का तात्पर्य है कि चेलो, वायलिन और पियानो को ज्यादा उच्च नहीं माना जाता, क्योंकि उससे अच्छे जो हैं हमारे वीणा, तानपुरा, इन सब के जो तरंगे हैं वो ज्यादा जो है पावरफुल है। ये चीज उन्होंने खोज करी थी। प्रश्न संख्या तीन है, सर चंद्रशेखर वेंकट रामन के जीवन पर प्रकाश डालिए तथा उनके द्वारा किए गए महत्वपूर्ण कार्यों पर वर्णन डालिए। तो अब उनके तो उनका जीवन और महत्वपूर्ण कार्य बहुत बड़े, तो इन्हें आपको क्या करना है, शॉर्ट में करके लिखना है। जैसे आप एक समझ लो, एक तरीके से हमने जो अभी तक चैप्टर पढ़ा है उसको आधे चैप्टर को हमें शॉर्ट करके लिखना है। कैसे लिखेंगे देखिए, सीवी रामन का जन्म सात नवंबर अठारह सौ अट्ठासी को तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली नामक नगर में हुआ था। वो वे प्रकृति प्रेमी होने के साथ साथ वैज्ञानिक जिज्ञासा रखने वाले व्यक्ति थे। रामन का मन बचपन से ही वैज्ञानिक रहस्यों को जानने के लिए उत्सुक रहता था। उनका पहला शोध पत्र फिल, फिलोसॉफिकल मैगजीन में प्रकाशित हुआ। शोध कार्य को करियर के रूप में नहीं अपनाने की की विवशता के कारण उन्हें वित्त विभाग में नौकरी कर ली। वित्त विभाग मतलब फाइनेंस डिपार्टमेंट। कलकत्ता में नौकरी करते हुए छुट्टी पाते ही डॉक्टर महेंद्र लाल सरकार द्वारा स्थापित Indian Association for Cultivation of Science की प्रयोगशाला में जाते और उपकरणों के के नितांत अभाव के बीच भी अपने शोध कार्य करते थे। तो मतलब उन्होंने किस तरीके से कलकत्ता में नौकरी करी और फिर वो जो है महेंद्र लाल द्वारा स्थापित संस्था में जाकर अपने शोध कार्य को कम भी करते थे। सीवी रामन ने इस बीच भारतीय एवं विदेशी वाद्य यंत्रों पर शोध किया। रामन ने सरकारी अफसर की सुख सुविधाओं वाली नौकरी छोड़ विश्वविद्यालय के प्रोफेसर के पद को स्वीकार किया। तो मतलब जो उनको वित्त मंत्री वित्त मंत्रालय में जो जॉब मिली थी वो उन्होंने छोड़ दी और प्रोफेसर का पद उन्होंने प्राप्त कर लिया। इसके बाद वे पूरी तरह शोध कार्य में संलग्न हो गए, जिसके परिणाम स्वरूप उन्होंने रामन प्रभाव की खोज करी। रामन प्रभाव मतलब कौन? समुद्र का जल नीला क्या होता है, इस प्रभाव की उन्होंने खोज करी। रामन की इस खोज से पदार्थों के अणुओं और परमाणुओं की आंतरिक संरचना का अध्ययन सहज हो पाया। इस उपलब्धि के लिए रामन को नोबेल पुरस्कार के साथ साथ सर की उपाधि तथा भारत रत्न जैसे पुरस्कारों से भी नवाजा गया।
उन्होंने भारत में भौतिकी के क्षेत्र में अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए बैंगलोर में रामन रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना करी। तो ये उनके शोध कार्य रहे, उनकी जीवन रहा और साथ ही उनकी उपलब्धियां भी रही। प्रश्न संख्या चार है, वेंकट रामन भारतीय संस्कृति के प्रति आस्थावान थे, पाठ के आधार पर बताइए। अब भारतीय इतने बड़े वैज्ञानिक होने के बाद भी उन्होंने अपनी भारतीय संस्कृति को नहीं छोड़ा। जो उनका पहनावा था, जो उनका खान पान था, ये नहीं था कि उन्होंने वो सारी चीजें भुला दी। तो यही चीज आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करनी। क्या था, सर चंद्रशेखर वेंकट रामन ने राष्ट्रीयता की भावना कूट कूट कर भरी थी। उन्हें अपने देश से असीम प्रेम था। इसी के परिणाम स्वरूप भारतीय संस्कृति से उन्हें गहरा लगाव था। उन्होंने अपनी भारतीय पहचान को हमेशा अक्षुण्ण यानी अखंड बनाए रखा। मतलब अपनी भारतीय पहचान को कभी भी ओवरलैप नहीं करने की कोशिश करी कि नहीं हम भारतीय हैं तो हम पीछे रहें। वो भारतीय हैं, इस चीज़ का वो गर्व महसूस करते थे। अंतर्राष्ट्रीय प्रसिद्धि प्राप्त होने के बाद भी उन्होंने अपने दक्षिणी भारतीय पहनावे को कभी नहीं छोड़ा। पाश्चात्य संस्कृति के अत्यधिक संपर्क में आने के पश्चात भी उन्होंने अपनी भारतीय संस्कृति की किसी भी परंपरा को नहीं छोड़ा। मतलब अब वो विदेश जाते थे, बहुत ज़्यादा विदेश जाते थे अपने इस कार्यों को लेकर, वहाँ पे लोगों को से सम्मान भी पाते थे, बहुत तरह तरह की मीटिंग्स, लेकिन तब भी उनका जो एक भारतीय स्वरूप था उन्होंने कभी भी उस चीज़ से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। वे हमेशा भारतीय संस्कृति की परंपराओं का पालन करते थे। जो हमारी संस्कृति, यानी कि हमने दिखावा, अरे यार वो कोट पैंट पहना हम कोट पैंट वो शराब पी रहा हम शराब पी ले, वो ऐसा कर रहा, नहीं, उनकी जो अपनी संस्कृति थी, अपनी सभ्यता थी, उन्होंने उसे हमेशा अपनाए के रखा। इसके प्रति उनकी आस्था इतनी गहरी थी कि जब वे नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने स्टॉकहोम गए तो वहां उन्होंने आयोजित पार्टी में अपने समकक्ष वैज्ञानिकों के कहने के पश्चात भी शराब पीने से इनकार कर दिया। मतलब मतलब बहुत आपको नोबेल पुरस्कार मिला है, आपको एंजॉयमेंट करना चाहिए, पार्टी करना चाहिए, तो थोड़ा अल्कोहल ले लीजिए, तो सब उनके फ्रेंड्स ने उनसे बोला, लेकिन उन्होंने बोला नहीं भाई, एंजॉयमेंट का तरीका ये थोड़ी ना होता है कि हम अल्कोहल ले ले तो एंजॉयमेंट हो गया। तो उन्होंने बोला नहीं, हम नहीं लेंगे। इतना इंसिस्ट करने के बाद भी उन्होंने इस अल्कोहल का सेवन बिल्कुल भी नहीं किया। वे किसी भी ऐसी गतिविधि या चिंतन में संलग्न नहीं रहते थे जो भारतीय संस्कृति की, की विचारधारा एवं परंपराओं के विरुद्ध हो। मतलब कोई भी एक आर्गुमेंट हो, कोई एक कार्य हो, कभी भी उसका पार्ट नहीं बनते थे जहां हमारी भारतीय संस्कृति को बुरा या गलत कहा जा रहा हो। भारतीय संस्कृति के प्रति गहरी आस्था का ही परिणाम है कि उन्होंने अत्यंत उच्च स्तरीय शोध करके यह सिद्ध किया कि भारतीय वाद्य यंत्र किसी भी दृष्टि से विदेशी वाद्य यंत्रों की तुलना में कम नहीं है। तो ये भारतीय होने का ही एक जज्बा था, एक जुनून था कि उन्होंने इस चीज को साबित किया कि हमारे भारतीय वाद्य यंत्र जो है विदेशी वाद्य यंत्रों से कहीं उच्च तरंगों को छोड़ते हैं और हमें सुकून पहुंचाते हैं। उन्होंने जीवन भर भारत एवं भारतीय संस्कृति की उच्च स्थिति को बनाए रखने हेतु प्रयास किया।
इस तरह कहा जा सकता है कि वेंकट रामन भारतीय संस्कृति के प्रति अत्यंत आस्थावान थे। तो मतलब वो एक इतने बड़े वैज्ञानिक थे, इतनी बड़ी कम्युनिटी में उनका उठना बैठना था, लेकिन तब भी उनके अंदर का जो एक भारतीय था वो कहीं पे भी एक परसेंट कम नहीं था। कोई संस्कृति उसके ऊपर ओवरलैप नहीं करती थी और उस संस्कृति को उन्होंने बनाए रखने में हमेशा गर्व का अनुभव किया। तो ऐसे थे हमारे चंद्रशेखर वेंकट रामन जी। तो ये पूरा पार्ट हमने फटाफट समझ ली, समझ लिया और साथ ही कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी देख लिए। इस चैप्टर का हमने डिटेल एक्सप्लेनेशन, एनसीईआरटी सोल्यूशन पहले भी कराया हुआ है। अगर आप उसे देखना चाहते हो तो आपको आना होगा हमारे चैनल Magnet Brains पे। वहां पर आप जब आएंगे तो आपको CBSE K to twelve English click करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने सारी क्लासेस होंगी, तो आप देखेंगे यहाँ पर क्लास 9th, इसको क्लिक करिए। क्लास 9 क्लिक करते ही आपके सामने वो सारे ही सब्जेक्ट्स आ जाएंगे 9th के। तो अब हम ये कहाँ पढ़ रहे थे? स्पर्श बुक में। तो स्पर्श बुक हमारी यहाँ रही, इसे हम वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हमने वॉच नाउ पे क्लिक किया तुरंत ही हिंदी की हमारी पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। आप जो भी चैप्टर देखना चाहते हैं उसे क्लिक करिए, उसके अंदर कई सारे लेक्चर्स हैं टॉपिक के साथ में, आप उसे क्लिक करिए। क्लिक करते ही आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। वीडियो देखिए, अपने सारे डाउट्स क्लियर कीजिए, अच्छे से चैप्टर्स को समझिए, लेकिन साथ ही हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you for watching, bye bye.